गुद मॉर्निंग स्टुडेंट मैं वनेश दिवारी आज क्लास 5 की मैट पढ़ाने रहा हूं जिसका फर्स चैप्टर नेम है लेट्स रीकेप ओके स्टुडेंट लेट्स रीकेप का मतलब है जो भी आपने प्रीविस क्लास में पढ़ा है I mean class 4 में जो भी आपने study किया है उसी के basis पर यह पहला exercise है आपका तो start करते हैं पहले question से तो पहला question हमारा है Class आपकी exercise 1.1 का पहला question है The Sussexer of this number is इस number का Sussexer क्या होगा तो Sussexer में आपने प्रीविस क्लास में भी पढ़ा होगा Sussexer के लिए क्या करते हैं किसी भी number का अगर आपको Sussexer बताना है तो उसमें आप plus 1 कर दीजे तो आपका answer आजाएगा तो इसका answer कैसे आएगा बटा 1 जटेंस 100,000 10,000 99,000 है तो क्या करेंगे 99,000 में कितना add करेंगे plus 1 तो हमारा Sussexer आजाएगा और यहां पर जीरो फिर यहां पर भी जीरो और यहां पर 99,000 वन आपका answer आजाएगा next question देखते हैं the largest 5 digit number is largest 5 digit number बताना है तो पर आपने previous class में भी पढ़ा होगा largest कैसे number write करते हैं और smallest कैसे number write करते हैं आपको पता है अगर आपको largest किसी भी digit का number write करना है तो सबसे पहले greatest 1 digit का number write कर लीजे I mean जैसे मैं इसको कर लिया 9 write कर लिया क्या write कर लिया 9 अब कितने digit का बताना है आपको 5 तो 5 x 9 write कर लिजे 1 होई गया है 2 3 4 5 यह का answer हो गया इस question का यह कितना है वन सटें सहंड़ेट थाउजन 10,000 99,999 next question देखते हैं the smallest six digit number is अब आपको smallest write करना है तो सबसे पहले क्या करेंगे 1 digit 1 लिखेंगे और कितने digit का लिखना है 0-0 आप बढ़ाते जाएं तो 1 2 3 4 5 तो कितने digit का हो गया 1 2 3 4 5 6 6 digits का हो गया next question देखते हैं the predecessor of 50,000 इसका predecessor क्या होगा once 10 100,000 10,000 50,000 आपका है इसका predecessor आपको बताना है तो predecessor में हमेसा जो इस नंबर का predecessor आपको बताना होता है उसमें से one minus कर देते हैं तो इसका कैसे आएगा 50,000 50,000 minus 1 कर देंगे आप क्या कर देंगे minus 1 कर देंगे ओके तो क्या आएगा 0 में से one minus नहीं होगा that's why यह बारो करेगा इससे फिर यह जाएगा I mean आप बारो करोगे 5 से यहां तो यह कितना दे देगा इसको 5 इसको देगा 1 तो यह हो जाएगा 10 फिर यह इसको देगा 1 यह हो जाएगा 10 फिर यह 10 फिर यह लास्न में 10 10 में से one जाएगा कितना ऐगा minus 9 आजाएगा अभी इसके पास 10 हो गया था इसने एक बारो किया था तो यहाँ पे 9 बचा तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे 9 यहाँ भी 9 और यहाँ भी 9 और यहाँ कितना हो गया 4 तो यह आपका क्या आगया answer आगया answer हो गया I mean इसका जो भी आप predecessor लिखोगे यहाँ पे space नहीं है that's why बटा हम इसका यही लिखेगे यहाँ पे क्या आए था predecessor 9 and 9 and 9 9 और 4 यह आपका answer 1 minus करने के बाद इतना आएगा next question देखते है write the numerals in words जो भी आपको numerals given है उसको क्या करना है आपको word में write करना है किस में write करना है word में देख ले पे कैसे write करेंगे पहले इसको आप read करिए once, tens, hundred thousand, ten thousand इसका मतलब कितना है 30,000 कितना है यह 30,000 कितना है थर्टी थाउजेंड next once, tens, hundred thousand, ten thousand तो क्या पढ़ेंगे आप इसको 75,759 तो हम इसको क्या write करेंगे 70 75,000 75,000 75,000 700 75,000 75,000 alright करेंगे 59 59 okay student इस नमबर को कैसे write करेंगे 75,759 is the answer okay student next question हमारा है express the given numerals in word according to international system okay student देख लेते हैं question number 3 next question हमारा question number 3 express the given numerals in words according to international system okay student हमको यह जो given number है इसको international system के according आपको word में represent करेंगे इसको express कर दिया गया है international मतलब word में कैसे write करेंगे आप 400 450,000 152 next question है इसको कैसे represent करेंगे 600,000 600,000 350 okay next है हमारा question number 4 है write the given numbers in numerals form आपको जो भी words में given है आपको क्या करना है number में represent करना है मतलब digit में so करना है तो यहाँ पर क्या है 79,660 तो आपको पता है यहाँ पर once होता है फिर 10,000 now 10,000 कितना होता है 10,000 तो यहाँ बोल रहा है 79,000 तो यहाँ पर 7,79 600 बोल रहा है तो 100 पर 6 और 66 जिरो तो 79,660 यह हमारा अंसर हो गया next question है हमारा फिप्टी फाइब थाउजन्ट फोर हैंड़ थाउजन्ट तो क्या once हो गया 10,000 और यहाँ पर 10,000 हो गया तो हम कैसे राइट करेंगे इसको 55,000 that's why 55,000 100 400 435 यह हमारा अंसर है ओके स्टुडेंट next question आपको देख लेए question number 5 हमारा क्या है arrange the given number in ascending order आपको क्या करना है given number को ascending order में write करना है ascending order में write करना है आपकर लीजेगा question number 6 है express the given numbers in expanded form question number 6 में आपको क्या write करना है expanded form यह student आपने ascending order class दिवस में पढ़ा है तो आपकर लीजेगा आप कर लेंगे question number 6 देख लेते है express the given numbers in expanded form आप इसको expanded form में कैसे write करोगे यह है है हमारा okay student यह हमारा number है इसको हमको expanded form में write करना है expanded form में write करने का मतलब है जितने भी number है इसमें सब की आप place value write करिए और सब के बीच में plus का sign लगा दीजे तो सबसे पहले यहाँ पे 2 की place value क्या होगी once tens hundred thousand ten thousand lakh place पे है तो 2 में multiply कर देंगे one लिखे बाकि जितना zero बचे ना जितना digit बचे सोरी जितना digit हो उतना आप 0 लगा दीजे one two three four five किता five लगा दिया हो गया यह ठीक प्लस प्लस का फिर sign कर लेजे और यहाँ पे one का place value write करना है तो यहाँ पे one multiplied by one लिखे बाकि four zero seven में कर देजे one two three four यह हो गया इसकी place value multiply करेंगे भी आ जाएगा next plus two की place value आपके write करनी है तो यहाँ क्या write करोगे two multiplied by okay student यह हो गया इसकी place value two की place value next है plus three की place value write करना है आपको three multiplied by hundred okay student plus six की place value multiplied by sixty plus seven की place value seven multiplied by one now यह है आपका expanded form इसको हम इस वे भी में लिख सकते हैं two one जाओ two one multiplied by one two one जाओ two triple zero okay student next है plus three one जाओ प्लस exercise के साथ जो भी कोशन बचे हैं वह आपके homework हैं आप कीजिएगा जो भी ना है वो कोशन हम से फिर से पूच्छेगा तो कीजिएगा जाओ नाओ प्लस